आप अकेले बोल तो सकते हैं पर उन्तु बातचीत नहीं कर सकते आप अकेले आनंदित तो हो सकते हैं पर उत्सव नहीं मना सकते आप अकेले मुश्कुरा तो सकते हैं पर उन्तु हरसोलास नहीं मना सकते हम सब एक दोसरे बिना कुछ नहीं है यही रिस्तों की यही परिवार की खुब सुर्ती है और ध्यान रखिएगा कि परिवार से बड़ी कोई ताकत नहीं है और परिवार से जादा कोई कमजोरी नहीं है दुनिया में दान जैसी कोई संपत्ति नहीं लालत जैसा कोई रोग नहीं है अच्छे सुबाव जैसा कोई आपुशन नहीं है और संतोस जैसा कोई सुख नहीं है बगवान की अदालत में वकलात नहीं होती और यदि सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती ये हमेशा याद रखिएगा नमस्कार मैं हूं कमर श्रीमाली आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में और देनिक रासिफल के इस एपिसोड में सबसे बहले बात करते हैं आज के पंचांग की आज 29 जून 2020 सोंबार है समवत 277 का आसाड सुकल पक्स चल रहा है और तिथी नवमी है रात को 10 बच करके 12 मिनिट तक और आज गुप्त नवरात्री की नवमी है और आज भडली नवमी भी है जिसे अबूज मौरत के रूप में म उसमें ये भी विशेश मौरत है सबसे ज़्यादा साधियां इस दिन होंगी आज ही के दिन सिद्धी दात्री मा जगदंबा की पूजा करने का विदाने समस्त कामनाओं की पूर्ति के लिए सिद्धी दात्री की पूजा की जाती है और इनका मंत्र है ओम एम रीम क्लीम चा और नवमी तिति को मादुर्गा को धान के लावे से अत्वा नए दान से पूजा करनी चाहिए मानने ता ऐसी है कि धान के दान करने से धान के पूजा करने से लोग और परलोग दोना का सुख प्राप्त होता है अब बात करते हैं आज के नक्षत्र की हस्त नक्षत्र सांत बज़ करके तेरा मिन्ट सुबह तक ही है उसके बाद चितर नक्षतर आनम भो जाएगा आज जो चनमा है वो कन्या रासी में रहेगा साम को छे बज़ करके 26 मिनट तक आज परिद योग है और बालव करण है आज राउकाल प्रातर साड़े सांथ बज़े से नौ बज़े तक रहेगा और अब बात करते हैं सुब चोगड़या मौरत की आज प्रातर पांच बज़ करके 50 मिनट आता सूरुदय कालिन इस्तिती से ही सांथ बज़ करके 20 मिनट तक सुब चोगड़या मौरत रहेगा और उसके बाद में दो पर में दो बज़ के 50 मिनट से साम को चार दक्षिन और पस्चिम दिसा में आज यात्रा करना सुब है और आज के दिन पूर्व दिसा या साउतिस्ट अगने दिसा में यात्रा करना वर्जित है इस दिसाओं में दिसा सूल लगा रहेगा अब बात करते हैं सुब्ग्रय योग की, आज सूरिदे कालिन कुंडली में सम योग, वेशी योग, केंदर त्रिकॉन राज योग, हर्स योग, शरल योग और संख योग की इस्तिती होगी, संख योग का साथ मिलेगा आज के दिन सुब्फल ट्राप्त करने वाली रासिया हैं मिथुन रासी, करक रासी, कन्या रासी, रस्चिक रासी, कुंब रासी और मीन रासी अब आज एके दिन जो तीन रासियां रासि से फोर्थ चनमा, एड़्थ चनमा या ट्वैल्थ चनमा जिनको होगा उन रासि वालों को उन रासि के जात्त को सावदान रहना चाहिए वह रासियां मेश रासि, सिंग रासि और धनु रासि आईए अब बात करते हैं डेली रासी फल की देनिक रासी फल की सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी से आपकी रासी से सिक्स ताउस में रोग भाव में चन्मा विराज माने यह चन्मा सुब माना जाता है आज के दिन नक्सत तशिद्धानत के अनुसा संपत अरह का सैयोग मिलावा आता संपत्ति प्राप्ति वाली योग शंपत का अर्थाथ ही है सुख सुविदा अता सारे सुख और सारे ऐश्वारी संपत्ति वाली स्थिति आपके पास में है अश्टक वर्क में भी 37 डॉट है आज के दिन जो की बहुत ज्यादा बैटर है बहुत ज्यादा सुब है तो रासी से 6 चनमा जब भी होगा तब financially अच्छा होता है रोग निवानन के लिए अच्छा होता है और व्यक्ति सत्रों से fight करके जीच जाता है चाहिए कोई भी competitors हो कोई भी exam हो कोई भी interview हो या कोई भी आप की कोई competition के exam जैसी इस्तिती हो सकती है कहीं पर वाद विवाद हो सकता है कोट का चरी का matter हो सकता है उन सभी इस्तितियों में रासी से 6 चनमा हो तो व्यक्ति को success मिलती है अताद वो वाद विवाद में जीच जाता है जो अपनी condition है दूसरों पर हावी हो करके उसको gain होता है सब मिला करके यह दिन उन्नती प्रदायक होता है success का दिन होता है, financial gain यहाँ पर होता है और व्यक्ति खुद आननदी तो हता है और जो व्यक्ति सुखी है, जो व्यक्ति खुद आननद में प्रसन है वो व्यक्ति दूसरों को भी प्रसनता बाटेगा, आननद बाटेगा धन और संपत्य के लिए भी समय काल सुबें, क्योंकि रासी से फोर्थ आउस का अधिपती चनमा है, फोर्थ आउस होता है धन, संपती या भूमी, बावन और वहन का, सुख का, तो सुख का अधिपती आपको रोग निवाण की स्थिति में ले रहा है, रासी से सिक्स आउस में है, जो student हैं, उनके लिए स्थिति अच्छी है, कोई भी exam देना चाहें, कोई भी competition देना चाहें, कोई भी entrance exam देना चाहें, ये स्थिति आपको success देगी, ये स्थिति आपके लिए comfortable है, जो housewives हैं, उनको health ठीक रखने का, या उनको सांती का, उनकी जो problem चल रही थी, उसमें रहात का समय होगा, ये जो कुछ समय हैं, या आज की साम साड़े 6 बज़े तक, आपको relaxation मिलेगा, आपको मानसिक और सालीरी ग्रूप से रहत मिलेगी, जो भी आपके स्थितियां वीक थी, उनसे निकलने का, आपको मौका मिलेगा, जो भी business मेन हैं, उनको इस समय काल में deal करके, बहुत जादा strength मिलेगी, बहुत जादा gain बुद्ध, ये सारे एक सारे आपको उन्नति और प्रगति दे रहें, आज का लखी कलर है ग्रे कलर और आज का लखी नंबर है नंबर नाइन आईए अब बात करें, व्रसब रासी की, आपकी रासी से पंचम बाव में चनमा विराज माने, ये चनमा आज साम तक है, अताद आज साम तक आपको बहुत ज़्यादा सावदानी से समय व्यतीत करना है नक्षत सिदान के उसार मित्रतारा का आपको सयोग है और अश्टक वर्ग में 20 डॉट है जो की सिरफ परियापते है तो रासी से पंचम चनमा होने से आपसिकल साते हैं, जो भी काम करते हैं उसमें व्यवधान आते हैं और काम समय पर पूरा नहीं होता है, लंबा खिच जा तो व्यक्ति असांत ही होगा, ऐसी इस्तिति में आप भी असांत हो सकते हैं और फिर आप एग्रेसिव होकर के फिर आप एंग्जाइटी में आवेश में आकर के कोई गलत हरकत कर सकते हैं, अता तो इस डील को करने के लिए, आमदने के लिए, वो गेन के लिए, या तो अप काल में व्यक्ति अपने चरित्र पर ध्यान नहीं दे तो व्यारत के मोजाल में फस सकता है बुरी आसकती में फस सकता है यह सावदान रहने का समय काल है इसलिए आप करपया अपने आप पर नियंतन रखें, सयम रखें, ध्यारे रखें, क्यों ऐसी इस्तिती में जो दूसरे आप, आपके साथ में कोई प्रॉलम करना चाते हैं, कोई कांड करना चाते हैं, आपको धोके बाजी देना चाते हैं, वो इस समयकाल में success होने के लिए अपना पूरा प्रियास और आपको उन कंडिशन से बचने के लिए पूरा प्रियास करना है, स्टुडेंट भी इस समय कोई को ऐसी संगत में फस सकते हैं, जो आपको नेगिटिविटी दे सकते हैं, जो आपको अपनी education से ध्यान बठका सकते हैं, या आपको दूसरे सब्जबाग दिखा सकते हैं, इसलिए आपको भी सावदान रहना है, हाउस वाइफ को इस समय काल में संतान से समधी सावदानिया ज़्यादा रखनी है, संतान से वैचारिक मतबेद हो सकता है, संतान के साथ में आप कोई प्रावलम में आ सकते हैं, या मालो आप कहीं पर जा रहे हैं और कोई छोटा बड तो संतान से समधी संतान के साथ में गई जा रहे हैं, तो भी सावदान रहना है, और संतान के साथ में कोई आर्गुमेंट कर रहे हैं, तो भी सावदान रहना है, आज का लखी कलर है पिंक और आज का लखी नंबर है नंबर सिक्स आईए अब बात करते हैं मित्वन रासी की आपकी रासी से फोर्थ हाउस में सुक बाओ में चन्मा विराज माने वह चन्मा आपकी रासी से सेकंड हाउस का लॉड है second house धनो संपते के लिए होता है और fourth house भी भूमी बहुन और वाहन के लिए होता है लेकिन रासी से fourth चल्मा को कभी सुब नहीं बोला जाता है आज के दिन नक्षट सिदान्त के अनुसा सादक तारा का आपको साथ मिलावा है जो की सुब है और अश्टक वर्ग में भी 29 डॉट है वो भी अच्छे हैं वो भी प्रयापत है या यह बोल सकते हैं प्रयापत से ज्यादा अच्छे हैं ऐसी इस्तिति में रासी से fourth house का चल्मा के जो दुख है वो आपको कम मिलेगा या उससे fight करने की उससे निकलने की आपमें ताकत मिलेगी रासी से fourth house का चल्मा जब भी होता है व्यक्ति अपने घर वालों से उलसता है ना चाते भी उनके साथ वादविवाद में पढ़ जाता है घर में कोई ऐसी कोई कोई कंडिशन हो जाती है ना चाते भी उसमें उनको involve होना ही पड़ता है बोलना ही पड़ता है जब आपके उपरी कोई बात आ जाएगी अपमान जैसी इस्तिति आ जाएगी वाधविवाद का मुख या वाधविवाद का तीर ही आपकी तरफ मोड दिया जाएगा तब आपको अपने बचाव के लिए आपको अपनी रक्सा के लिए बोलना ही पड़ेगा जो की गलत नहीं है लेकिन जब जरूर से ज़्यादा कोई चीज हो जाती है तब उस point को वहीं छोड़ करके वहां से side में हो जाना चाहिए जहां पर वादवियाद हो रहा है जहां पर hot परिवर्ग है वो भी सारे दिन काम काज करके सिर्फ और सिर्फ या तो पैसा फसाता है या लॉस में चला जाता है student को इस समयकाल में mental harassment से बचना चाहिए व्यर्थ के तनावों से बचना चाहिए जहां तक हो सके गरेलू मामलों से दूर रहना चाहिए और अपने study पे अपनी strength पे अपने activities पे या अपने खेल कुद पर ध्यान देना चाहिए अपने को physical fit रखने के बारे में हमेशा आपको conscious रहना चाहिए गरूलू मेलाओं को आज के दिन असानती ज्यादा मैसूस होगी अदद घर वालों के साथ में कुछ attitude उनका बिगड़ावार रहेगा आज का लखी कलर है येलो और आज का लखी नंबर है नंबर फूर आई अब बात करते हैं करक रासी की आपकी रासी से तीसरे बाव में चनमा मौझूद है रासी का अधिपती होकर के चनमा मौझूद है और नक्षत कनुसा जन्मतारा का साथ आपको मिलावा है और अश्टक वर्ग में 24 डॉट है जो की प्रयापत है रासी से तीसरे चनमा कि सुब अवस्ता आज साम को शाड़े चैन बजे तक है उसके बाद में चनमा रासी से फूर्टा उसमें आ जाएगा जो की चनमा आपके लिए एक तारिकी रात को लगबग नौ बजे तक रहेगा और उसके बाद में जो चनमा बदलेगा रासी से फिपत आ जाएगा वो व आपके पक्स में नहीं रहेगी इसलिए जहां तक हो सके फालतू चीजों से बचने का प्रयास कीजेगा कोई भी अगर कोई आर्गुमेंट के लिए वाद विवाद के लिए कोई सपस्टी करने के लिए घर पे आना चाहता है तो उस समय को टाल दीजेग अभी आपको समय नही में जो भी आप इनवोल ओंगे वाद व्यूद में वो आपके फक्स में नहीं होगा और उल्टा आप उसमें नेगेटिफ इस्तियों में आ जाएंगे आप वाद वियुद को सुल जाने की कोशिज करेंगे लेकिन सारी स्थिया आपके विपरीत हो जाएगी इसलिए आप ए वो सिरफ आज की स्तितिका बता रहा हूं आज सूरे देशे सामको 6 बज़े तक आपको फाइनिशल गेन हो सकता है आपको समान और पत्पतिस्ता मिल सकती है आपके नेमफे में प्राक्रम में व्रद्धी हो सकती है साथ ही साथ आपको कोई रोगों से लड़ने के लिए कोई अ अप्रोच करेंगे आज साम तक उसमें आपको विजय भी मिलेगी और आज साम तक आप प्रसन भी रहेंगे अताद इस समय काल का आपको फाइदा उठाना चाहिए और उसके बाद में साम को साड़े छहें बज़ेक बाद जोस्तिती होगी उसके लिमेंटली प्रिपेर रहना और यह डी रहना चाहिए आज का लक्की लारे रेड और आज का लक्की नंबर 1 अब बात करते हैं सिंग राइसी की आपकी रासी से सेकंड आउस में चनमा विराज माने सेकंड आउस धन और संपत्ति का होता है आपकी वानी का रहता है आपकी राइट आई का रहता है और आपके परिवार का रहता है लेकिन रासी से सेकंड आउस में चनमा को सुब नहीं बोला जाता है आज के दिन नक्षत से 50% कमी आजाएगी नक्षत अश्टावर के अनुसार तो ऐसी इस्तिती में financially जो loss हो सकता है उसमें ये बोल सकता है कि loss नहीं होगा या loss बहुत कम होगा जहां तक संभवो investment से बचना चाहिए जहां तक संभवो इस समयकाल में सोदे को square करने से बचना चाहिए जो सोदा चल रहा है वो आप आज साम तक चलते रहने दें उसके बाद में कल विचार करें या जब भी market खुले तब आप विचार करें तो इस्तिती आपके पक्स में होगी क्योंकि आज साम के बाद में चन्रमा ज़्यादा बैटर हो जाएगा आपके लिए और एक तारीक की साम को 9 बज़त है कि वो चन्रमा आपके लिए proper रहेगा गेन वाला रहेगा सबसे बड़ी चीज़ है गरासी से तीसरा चन्रमा होता है तो व्यक्ति की मनों कमना पूर्ण होती है तो व्यक्ति को अच्छे सरकल का फाइदा मिलता है जिन लोगों के पास हो जाता है उन से उनको लाब होता है वो इस्तिती आपके लिए आज साम के बाद होगी तो आज जो इस्तिती है वो mental असंतोस मिलेगा अताद unsatisfaction मिलेगा आँखों के रोग आपको परशान कर सकते हैं आपको चिंता परशान कर सकती है जो भी approach करेंगे जहां भी मिलने जाएंगे या तो वो लोग नहीं मिलेंगे और या पिर आपको जवाब संतोस प्रत नहीं मिलेगा यह समयकाल student के लिए भी अच्छा नहीं है क्योंकि उनको भी कोईन को बुरी आ सकती गहरती है या बुरी प्रवती गहरती है और आज के दिन जो financial gain के लिए लाला ही थे हैं वो लोग भी कोईन कोई पाप प्रवती में इन्वाल हो सकते हैं अधात गलत कारे करने के और प्रवित हो सकते हैं कोईन को गलत statement दे सकते हैं या जो आपको मालूम है कि यह सामने वाले ने गलती किये फिर भी आप उसको छुपा करके gain ले करके चले जाते हैं ऐसी इस्तिति में आज ने तो कल वो गलती पकड़ी तो जाएगी और फिर आपसे रिकवरी होगी आज का लखी कलर है गोल्ड और आज का लखी नमबर है नमबर 6 आई अब बात करते है कन्या रासी की आपकी रासी वाव में ही चन्मा विराज माने जो कि आपकी रासी से 11 ता उसका लॉड है गेन का लॉड है तो यहां पर लाब और आपकी रासी दोनों का संबंद हो गया है आज के दिन नक्षट सिदान के अनुसा सादक तारा का सहीोगा आपको मिलावा है सादक का मतलब यह होता है सफलता सादक का मतलब होता है जो भी करम करें उसमें सफलता तो सादक तारा आपके लिए सुब है और रासी से पहला चनमा भी सुब है अश्टक वर्ग के अनुसाद 26 डॉट है जो कि प्रयापतें अच्छे हैं उसका फाइदा आपको मिलेगा तो ऐसी इस्तिति में जो भी कामकाज आप करेंगे जो भी आ आप एगरिमेंट करेंगे उन में आपको मिलेगा सथना मिलना था कि मुझे मालूम था एक ॉयक्त मिलेगा तो मुझे करवा दीजिए उसमें भी मैं आपको अच्छा handsome amount दूंगा या अच्छा percentage दूंगा तो आपके लिए situation और ज्यादा better हो जाती है क्योंकि आज के दिन भाग्य का सयोग भी आपको मिल रहा है support भी मिल रहा है इसी स्थिति को सुभ संयोग कहा जाता है अथात जब आपको कुछ गेन होने वाला होता है तो सारी स्थितियां आपके पक्स में होती है और जिस दिन आपको नुकसान होने वाला होता है उस दिन अच्छी गेन देने की जगए उल्टा आपको टॉर्चर करके चले जाते हैं लेकिन आज का दिन आपके लिए अच्छा है सुब है इसलिए वो फाइदा आप उठा सकते हैं यदि को ट्रेवल प्लान है कोई यात्रा करनी है तो वो आपके लिए अच्छी रहेगी इस समयकाल में आपको अच्छा लगेगा या आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा रासी से दसंभाव में बुद्ध अपनी स्वरासी का है ऐसे इस्तिति में पंच मां पर उसमें से एक योग भदर योग का आपको साथ मिलेगा ये इस्तिति आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छी है आज का लखी कलर है ब्लू और आज का लखी नंबर है नंबर नाइन आईए अब बात करते हैं तुला रासी की आपकी रासी से ट्वेल्ट आउस में चनमा विराजमाने आज के नक्षत सिद्धान्त का मित्र तारा का आपको साथ मिलावा है जो की सुब है और अश्टक वर्क में 29 डॉट है 29 डॉट है जो कि आपके लिए बैटर है सुब है ऐसी स्थिति में रासी से ट्वेल्ट चनमा जिससे सुब नहीं का जाता है जिससे नेगेटिव बोला जाता है तो यहां पर नेगेटिविटिव को कंट्रोल करने का मौका नक्षत तारह से मिलेगा और अश्टक व रख का सिद्दांट यहांपर इस जंग से कामाता है हर जब वो चेंज करता है रासी तो उस समय उस रासीऔर शाषिका क्या इस ट्रेंट यह अश्ट्रग्वर्ग ऑर при जाना जान जाता है एक और शिती ओते सरवाश्टर वर्ग अता उस दिन सर्वास्टेग वर्ग में कौन से भाव को कौन सी रासियों को कितनी स्ट्रेंट है उसका फाइदा मिलता है तो वही सिदांद हम यहां पर काम में ले रहे हैं रासिसे ट्ट्वेल चलमा व्यक्ति को मेंटली अफिट करता है ब्यरत में उसको इधर इधर गौमाता है अता ना चातावे भी व्यक्ति यात्राइ करता है बहुत जञादांद होता है या ब्रहमित हो और जो नहीं करना चाहिए जो उसकी यादास दोका दे देती है तो जो उसने नहीं लिखा वाए वही वो काम करता है सामने वाले ने बोल दिया था कि मैं 29 तारीक को आपको नहीं मिल पाऊंगा मैं बाहर जा रहा हूं फिर भी आप वो भूल जाते हैं और आप एप्रोच करने एक्समेंसेज यहां पर जादा होते हैं रासी से बारवें बाव में जब भी चनमा होता है व्यक्ति फालतू पैसा खर्च करता है या जिसको नहीं पैसा उदार देना होता है उसको भी पैसा दे देता है और साथ इसा जिससे पैसा लेना होता है वो पैसा आज के दिन नहीं में आपको अपनी रासी के दान देना चाहिए क्योंकि मैं आपकी रासी के बारे में बोल रहा हूं कि आपकी रासी से 12 ताउस में चनमा है तो आप यहां पे परशान होंगे जिसकी तुला रासी है तो तुला रासी वाले लोगों को शुकर से समध्धि दान देने चाहिए या शुकर का मंतिज़ाप करना चाहिए या देवी कवज का पाट करना चाहिए ये सारी ओसlichesते करके आप 12 वाओ के चर्मा को 4 ता उसके चर्मा को या 8 ता उसका चर्मा जब जब भी आपके पास में होगा आपके लिए आएगा उसके आप रक्षक बंज उससे आप रक्षा कर सकते हो या उसका दान करके आप उन प्रबावों से बच सकते हो आज का लखी कलर है बैंगनी और आज का लखी नमबर है नमबर शिक्स आईए अब बात करें व्रस्चिक रासी की आपकी रासी से 11 आउस में गेन भाव में लाप बाव में चनमा मौझूद है और यह चनमा भाग्य भाव का अधिपती होकर के मौझूद है तो ऐसी इस्तिति में भाग्य और लाप का यहां पर संयोग उपस्तित हो जाता है या एक आज के दिन नक्षत सिद्धानत का अनुसा संपत्तारा का आपको सयोग मिलावा है संपत का अता संपती जो की बहुत ज्यादा बैटर है तो रासी से 11 चनमा वह भी बैटर है नक्षत भी आपके लिए सुब है और 39 डॉट अश्टरक वर्ग में जो की मैक्जिमम के आसपास है मैक्जिमम डॉट 42 43 होता है वो आपके लिए 39 लगबग जो प्रियाप्तिस्तिती होती है उससे ज्यादा बैटर है या जस्ट डबल है इसका मतलब बहुत ज्यादा स्ट्रेंट फुल है आज के दिन आप कमाल करने वाले रासी सी 11 चनमा 11 चनमा ही लाप के लिए की डायलोग बोला वो डायलोग ऐसा होगा जो सारी इस्तिति को पलट कर रख देगा और वह काम जो नहीं हो रहा था वहो जाएगा सरफ आपके साथ जाने से इसने सारा सहरा आपको बन जाएगा अतारा हाद आपकी वजह Security करेंगे वो कामकाज करेंगे वह आपका बहुत ज तो चाहिए उससे ज्यादा गेन होगा चाहिए आप जॉब करते हैं तो भी आपका कोई बकाया वो आपको मिल पाएगा कोई अच्छा और आपको मिल सकता है अच्छी पोस्ट आपको मिल सकता है और या पिर कोई सर्टिफाइट कोई सर्टिफिकेट आपको मिल सकता है तो यह समय काल financial gain के लिए money collection के लिए यात्रा के लिए या किसी से मिलने के लिए बहुत ज़्यादा better है student के लिए भी आज का समय काल बहुत ज़्यादा better है online classes करें या coaching classes संपर करें जो गरेलू गरेनिया है housewife है उनके लिए आज का समय बहुत ज़्यादा अच्छा है बहुत ज़्यादा better है उन्होंने जो कुछ भी आज काम किया जो कुछ भी पकाया है उसके लिए भी आपकी तारिफ होगी अतात आज आपने शांदार काम किया कमाल का काम किया आज का लखी कलर है silver और आज का लखी number है number 9 आईए अब बात करते हैं धनू रासे की आपकी रासी से टेंथ आउस में आपके केरे राउस में चनमा विराजमान है जो की सुब है आज के दिन नक्सत सिद्दान्त के उनसार शेम तारा कल्यान कारी तारा का साथ आपको मिलावा है और आज तक वर्क में 21 डॉट है जो की प्रियाप्त है रासी से टेंथ चनमा आपके काम का आज में बहुत ज़्यादा इंटरस्टेड रखता है अतात आपका इंटरस्ट कुछ नई बातों में कुछ नई सीखने में नई डिलिंग में नई लोगों से मिलने में नई एप्रोच करने में लगता है जो की व्यक्ति को हमेशा करते रहना चाहिए लेकिन आज के दिन जो आप करोगे उसका रिजल्ट भी उस एक्सपरिमेंट का रिजल्ट भी आपको साम तक मिलेगा क्योंकि ये जो चनमा है साम को साड़े च्षैंब जागे और आफिस में ड्यूटी भी लगबग च्षैंब जागे साड़े पांच बज़े पांच बज़े खत्म हो जाती है ऐसे इस्तिति में आपको इसका फाइदा आज दिखेगा आज साम के बाद में वो चंडमा है रासी से 11 आउस में आ जाएगा तो और ज़्यादा बैटर हो जाएगा तो एक तारिक तक इस्थितियां साम को 9 बज़े तक इस्थितियां आपके पक्स में रहेगी जो गेन वाली इस्थितिया अताथ आज जो आप अपरोच करेंगे आज आइडिया लगाएंगे युक्ति लगाएंगे आज जो टेक्निक लगाएंगे उसका फाइदा आपको अगले दो दिन में जरूर आपको मिलने वाला है दिखाई देने वाला है रासी से टेंच चनमा आपकी पितिस्था में व्रद्धी करता है नेम फिम में व्रद्धी करता ह जिसका फाइदा आपको मिलेगा जो धार्मिक लोग हैं जो पूजापाट वाले लोग हैं जो वरद्ध लोग हैं आज के दिन उनको अच्छी अनुबुती होगी जब वो पूजापाट कर रहे होंगे ध्यान लगा रहे होंगे आज का लखी कलर है ब्लू कलर और आज का लखी नमबर है नमबर सिक्स आईए अब बात करते हैं मकर रासी के व्यक्तियों की आपकी रासी से नाहीं ता उसमें चनमा विराजमान है यह चनमा आज साम को साड़े 60 बज़ा तक ही है उसके बाद में रासी से दसम चनमा आपके काम काज के लिए सुब आएगा और उसके बाद में एक तारिकी रात को नो बज़े रासी से ग्यारवा चनमा आएगा जो और ज्यादा बैटर होगा फाइनिशल गेन के लिए और वो तीन तारिक की रात को बारा बच के सांत मिनिट तक रहेगा अताथ आने वाले जो जो समय है चार दिन वो आपके लिए बहुत ज्यादा बैटर है रासी से नाइंत चनमा है आज के दिन नक्षट सिदान्त को साब प्रत्यारी तारा इसका मतबादक तारा आपके लिए लेकिन आस्तागर्ग में डौट 27 डौट है जो की अच्छे हैं जो आपको सुरक्षित रखेंगे जो आपको साहता देंगे रासी से नवम चनमा जब भी होता है व्यक्ति को धरम के प्रती आस्ता जागरत होती है जो भी वो पूझा पाट करता है उसमें अच्छी अनुभूती होत है यह विक्ति धार्मिक आयोजनों में हिस्सा लेता है अध्यात्मिक लोगों से मिलता है सादू संतों से मिलता है जहां पर कोई को प्रवचन हो रहा है वहां पे जाकर करके साहता करता है सेवा करता है ऐसी गतिविदियों में प्राय उसका समय व्यतित होता है जब रासी से सकते हैं वो अपनी classes जॉइन नहीं करता है इस समय ओन-laign classes हो रही है और वो समय सुभे सुभे सोता ही रह रह रहा है तो तो प्राय उसकी सारी online classes ऐसे ही जा रही है ऐसे इसदितीमें आप उसको ढांड सकते हैं जो यातरा करेंगे वो यातरा प्राय रासी से नहीं ता उसमें जब भी यात्रा करते हैं वो यात्रा व्यक्ति के सुरक्षित नहीं होती है या तो आधी यात्रा से वापस आना पड़ता है या वो यात्रा उसको कोई कोई सक्सेस देने की जगह असफलता दे देती है तो ऐसी इस्तिति में जहां तक संभव हो बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं हो तो व्यक्ति को यात्रा से आवड रहना चाहिए यात्रा को टालना चाहिए रासी से नाइन चनमा में जो भी डील करते हैं या बिजनस के लिए ज समयकाल में बचना चाहिए लेकिन ये इस्तिति आज साम तक है आप इन डील के लिए बिजनस मिटिंग के लिए कल का दिन आप डिसाइड कर सकते हैं अब तीज तरीक आपके लिए अच्छी है एक तरीक आपके लिए अच्छी है आप उसका फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि अगले दो दिन चर्मा आपके लिए रासी से टैंता उसका चर्मा होगा जो बिजनस में बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और उसके अगले दो दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा गेंड की इस्तिति है उस समयकाल का फाइदा उटा सकते हैं जो ग्रैनिया हैं उनके के साथ में वादवियाद हो सकता है उससे सावदान रहें जहां तक हो अपने काम से काम रखें अपने स्टेडी से स्टेडी रखें और नहीं तो सबसे अच्छा सिद्धानत है कुछ नहीं समझ मारा है तो थोड़ी रेस्ट कर लीजिए थोड़ी दे सो जाईए एक प्रकास एक प्रकासे पावर्ड नेप ले लीजिए फिर वापस जाक करके पढ़िए तो साइद इस्थितियां बहुत ज्यादा कमफर्टेबल होगी आज का लखी कलर है येलो और आज का लखी नंबर है नंबर थ्री आईए अब बात करते हैं कुम रासी की आपकी रासी से एड़ ता उसमें चनमा विराज माने यह चनमा व्यक्ति को व्यर्ट में ही कहिन के परेशान ही देता है कला देता है और साथी नक्षत सिद्धान्त का नुसार भी आज के दिन प्रत्यारी तारा है जो की बादक है जो तो चौबीज है वो प्रियापत्य यह बोल सकता है अस्तर जरूर आपकी सायताय कर रहा है लेकिन ना तो नक्षत सयोक कर रहा है और ना चनमा सयोक कर रहा है तो रासी से एड़ चनमा व्यक्ति को दुरगट नहीं देता है व्यक्ति को चोड़ देता है को इनको परेशानी देता है या घर वालों से कले होता है जहां वो जॉब कर रहा होता है वहां कले होता है जॉब से घर जाते वे या घर से आते हुए कोई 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 प्रावलम उसके रास्ते में आती है जिन लोगों से उसका लड़े जगड़ा हो चुका होता है वो लोग रास्ते में मिल करके और टॉंट बाजी करता है या परिशान करते हैं ऐसे इस्तितियां भी आती है उस इस्तिति से अवइड रखने के है आपको यदा कदा कभी-कभी रास्ता बदलना चाहिए जब आपका समय ठीक नहीं है तब हमेशा वाले रास्ते से नहीं जाना चाहिए रास्ता बदल दे और यह भी जो लोग बहुत ज़्यादा फेमस हैं जो लोग सेलिबिटी हैं बहुत बड़े-बड़े व्यवसाही हैं उन लोगों को यह ध्यान रखना चाहिए कि आपके ड्राइवर को भी मालूम नहीं रहे आज आप कौन से रस्ते से ऑफिस जाने वाले हैं या मीटिंग के लिए जाने वाले हैं यह स्ट्रेटीजी आपको हमेशा सेफ रखेगी यह एक प्रकासी की इस पेशल टेकनिक है जो ज्यादातर लोग जो भी बड़े बड़े विजनसमेन हैं या बिरुरिकर्ट्स हैं या पिर राजनिति की लोग हैं मंत्री है वो लोग यह टेकनिक अपनाते हैं क्योंकि यह उनकी सेफ्टी लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होती है रासी से एट्थ चनमा व्यक्ति का सब मिला करके रोग में दिन जाता है अताद व्यक्ति हेल्थ से भी अच्छा नहीं होता है हेल्थ भी उसको सुख नहीं देती है और ना वो मेंटली हैपी रहता है ऐसे इस्तिति में ये समयकाल उसके लिए बहुत ज़्यादा वीक रहता है व्यक्ति भैवीत रहता है और खुद दुखी भी रहता है और पीडित भी रहता है ऐसे इस्तिति में आपको सनी से समधित दान करने चाहिए सनी की पूजा उपासना या सनी चालिसा का पाट और या पर शनी का मंत्र ओम प्राम प्रीम प्राम सर्शने नमा इस मंत्र का है मीन रासी की आपकी रासी से सब्तम बाव में चनमा विराज माने और आज के दिन नक्षत सिदान्त का नुसार आपके लिए शेम तारा आता कल्यान का रिस्तिती है अश्टरकवर्ग में तेतीस डॉट है जो की बहुत ज्यादा अच्छे हैं प्रियाप से ज्यादा अच्छ लोग भी मिलता है कि आज ही के दिन ग्रैस के लिए पूर्ण लपत्र सुख लिए बी सुब लोग लोग होनजा के लिए समयय काल बहुत ज्यादा प्रॉपर बोला जाथ है अच्छा बोला जाता है अतात आगड़ के दिन जो भी आप रिस्क भी लेते दो भी आपको लेकिन यह स्थिति सुख वाल स्थिति सर्फ आज रात को साड़े चैंबजे तक है सामके साड़े चैंबजे तक है उसके बाद रासी से आंठवा चनमा आपके लिए आ जाएगा इसके लिए आपको ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा अता जो मैंने ग्रस सुकी दामपत स्थिति को खराब कर सकता है एक फॉन को लाकर के स्थिति को बिगाड़ सकता है जो अच्छी स्थिति ती जो सुख में स्थिति ती उस स्थिति में कोई कोई प्रॉब्लम आ सकती है आपको स्ट्रेस लेना पड़ सकता है कोई कोई प्रॉब्लम आ सकती है आज का लखी कलर क् सेवन ये था आज का देनिक रासिफल आपको ये रासिफल कैसा लगा ये रासिफल में यदि को सुजाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें आज विसेश मौरत भी है गुप्द नवरात्री का आखरी दिन भी है नौमी भी है और इस्पेसली आज बड़ी नौमी है जिससे अबूज मौरत का आ जाता है जिससे मानावा मौरत का आ जाता है आज के दिन कोई भी नक्षत्रों कोई भी योगों ये दिन को सुब बोला जाता है सबसे ज़्यादा सुब मौरत इस समयकाल में होते हैं क्योंकि इसके ठीक आपको दो या तीन दि जब तक कोई भी सुबकारे विवा, सुबकारे दुकान का मौरत या घरभ प्रवेश नहीं होते हैं वो इस्तिती आ जाएगी इसलिए ये इस समय काल का आखरी मौरत भी बोला जाता है और इसलिए सबसे ज्यदा सुबकारे मांगली कारे इसी मौरत में होते हैं और हम भी इसी मौरत में विसेस मौरत में आपके लिए कवच का निर्मान कर रहे हैं यदि आपकी कोई समस्या है उस समस्या को बतला करके आप कवच निर्मान करवा सकते हैं आपकी कोई कामना है उस कामना को बता करके आप ग्याद कर सकते हैं कि कौन सा कवच आपके लिए उप्युक्त है समयकाल का फाइदा उठाना आपके हाथ में है जुलाई 2020 का मासिक अंक अताद विश्वतंत जोतिस का जुलाई अंक हमने अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है आप इस अंक को पढ़ सकते हैं यह सिव उपासना पर है सावन पर जो भी पूजा उपासना होती है यह अंक उस पर आदारीत है आप इसे जब आपको convenient time हो आप जाकर के पढ़ सकते हैं यह उपलब दे हमारी वेबसाइट कमलश्रीमाली.com पर जाकर के आप इस मेकजिन को पढ़ सकते हैं आज इस एपिसोड में बस इतना ही स्वस्त रहें प्रसं रहें अपना अपने परिवार का ख्याल रखें आप सभी को नमस्कार बहुत बहुत शुब कामना है इस वर आपकी रक्षा करें धन्यवाद